Hello friends, welcome to our new video of future retail. तो फ्रेंड्स, Future Retail से रिलेटेड एक बहुत ही बड़ा अपडेट अभी निकल के आया है जो मैं आप लोगों के साथ इस वीडियो में क्विकली शेयर करूंगा। उससे पहले छोटी सी रिक्वेस्ट फ्रेंड्स आप लोगों के लिए, अगर आप चैनल पे नए हो और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। फ्रेंड्स, बहुत से ऐसे हमारे व्यूअर्स है या उनमें से मैं भी एक हूँ जिनके पास काफ़ी ज़्यादा मात्रा में जो है Future Retail के शेयर बाय किए हुए थे और वो भी हायर प्राइस रेंज पे, लेकिन गिरावट जो है इसमें कंटिन्यूसली जारी है, बहुत लंबे समय से गिरावट जारी है। मैं यहाँ पे वन ईयर का चार्ट आप लोगों को दिखाता हूँ। सेवेंटी सिक्स रुपीज़ से ये शेयर गिरना चालू हुआ था लास्ट वन ईयर में, जो कि जून 21 के आसपास था, और अभी ये ट्रेड कर रहा है 34.45। आज के सेशन में 5% का लोअर सर्किट, और जो है फ्रेंड्स रिसेंटली हमें दो अपर सर्किट देखने को मिले थे टेन टेन परसेंट के, तो उनमें से एक सेशन जिसका 10% था वो अभी माइनस हो चुका है क्योंकि दो लोअर सर्किट कल और आज हमें देखने को मिले। तो क्यों हमें लोअर सर्किट देखने को मिले? जैसे कि मैं बोल रहा हूँ बार बार कि बहुत ज़्यादा अनसर्टेनिटीज़ यहाँ पे आ चुकी है और उसी के चलते जो है इस शेयर में हमें गिरावट देखने को मिल रही है। तो यहाँ पे जो है बहुत सी डिसीजन अभी पेंडिंग है जिनके ऊपर लाइट स्प्रेड होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। Multiple cases at a time चल रहे हैं अभी, Future Retail Amazon का या फिर Future Retail Reliance का। तो जब तक सारे चीज़ों पे लाइट स्प्रेड नहीं होता है, जब तक डिसीजन नहीं आता है, पुख्ता डिटेल्स नहीं आती है, तब तक जो है इस शेयर में अनसर्टेनिटी बहुत ज़्यादा रहने वाली है। और यहाँ पे तो ऑलमोस्ट ये शेयर लॉस की तरफ ही जाता हुआ हमें दिख रहा है, यानी जिनको, जिन्होंने भी इसको हायर रेंज में प्राइस किया, बाय किया था, जैसे एटी रुपीज़ के अबव जिन्होंने भी बाय किया था, उनके लिए तो डेफिनेटली ये बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटिंग है, क्योंकि 50-60% से भी ज़्यादा की गिरावट देखने को मिल रही है। और जिस तरीके के सेंटिमेंट्स मार्केट में बन रहे हैं वो काफ़ी ज़्यादा, जो है बियरिश ट्रेंड दिखा रहे हैं। तो अपडेट क्या है वो देखते हैं हम। सबसे पहले जो मैं शेयर करना चाह रहा हूँ, NCLT to hear Amazon plea in future case today. तो एनसीएलटी जो है अमेजॉन का जो प्ली था उसके ऊपर जो है चैलेंज किया था उन्होंने सीसीआई का जो डिसीजन था 202 करोड़ का फाइन और फ्यूचर कूपन्स का जो तुमने डी-, डील किया था Future Retail के साथ, तो वो गलत है। उसके ऊपर जो है आज सुनवाई होने वाली है एनसीएलटी में, और I think ये सुनवाई अभी स्टार्ट हो चुकी होगी और बाय इवनिंग या आज कभी भी जो है इसके ऊपर और ज़्यादा अपडेट आ सकते हैं कि एनसीएलटी ने फाइनली अमेजॉन को क्या बोला है और किस तरीके का डिसीजन वो लेते हैं। तो उसके लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन दबाइए ताकि इवनिंग में जब मैं इसके बारे में वीडियो जो है शेयर करूँ कि एनसीएलटी ने क्या कहा है इस केस के ऊपर, तो आपको जो है ऑन टाइम इमीडिएटली उसका अपडेट जो है पता चले। तो बहुत सी अपडेट्स ऐसी है जो मैं आने वाले कुछ वीडियोस में आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। फिलहाल तो एनसीएलटी का हियरिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि किस तरीके से वो जो है सीसीआई को सपोर्ट करते हैं या सीसीआई का जो डिसीजन था उसको रिजेक्ट करते हैं। अगर रिजेक्ट करते हैं तो डेफिनेटली जो है फ्यूचर ग्रुप के लिए और ज़्यादा परेशानियां अभी हो, हो सकती है, क्योंकि रिलायंस ऑलरेडी जो स्टोर है वो टेक ओवर कर चुका है फ्रेंड्स, क्योंकि पहले जो डील हुई थी उसमें ऐसा समझा जा रहा था कि ये डील हो जाएगी, फिर रिलायंस और फ्यूचर ग्रुप मिलके बिजनेस करेंगे बिग बाजार का वगैरह, लेकिन रिलायंस ने क्या किया है, रिलायंस ने स्ट्रेट अवे रीब्रांड कर दिया है। मतलब यहाँ पे ये रिटेल इन्वेस्टर के लिए बहुत बड़ा ट्रैप भी साबित हो सकता है फ्रेंड्स, क्योंकि सिंटेक्स के साथ रिसेंटली क्या हुआ है वो हम सबको पता है। मतलब अगर बिग बाजार ये एंटिटी अवेलेबल ही नहीं रहती है मार्केट में जो Future Retail के स्टोर्स है, तो फिर ये शेयर लिस्ट होके करेगा क्या, इसके बदले क्या मिलने वाला है लोगों को। यहाँ पे आप देखिए शेयर होल्डिंग पैटर्न कैसा है, कंटिन्यूसली घटाते गए हैं प्रमोटर उनका होल्डिंग और 18.24 पे लाके रख दिया है। डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन का इतना है, फॉरेन का इतना है, लेकिन सबसे ज़्यादा जो लोग ट्रैप हुए हैं वो है 71.70% वो रिटेल इन्वेस्टर्स है फ्रेंड्स। तो अगर ये पर्टिकुलर शेयर के साथ अगर इंसॉल्वेंसी प्रोसेस होता है और जैसा सिंटेक्स के साथ किया है कि रिलायंस बोल रहा है हम इसको बाय करेंगे सिंटेक्स को, लेकिन शेयर्स राइट ऑफ कर देंगे, कंपनी डीलिस्ट हो जाएगी, अगर वो Future Retail के साथ होता है तो ये काफ़ी बड़ी बुरी न्यूज़ है फ्रेंड्स, क्योंकि 80 रुपीज़ की बात कर रहा था मैं, अगर आपने 80 हंड्रेड रुपीज़ पे बाय किया तो, लेकिन कुछ कुछ लोग ऐसे भी है फ्रेंड्स जो इस लेवल पे इस पर्टिकुलर शेयर को बाय करके बैठे थे बहुत होप्स के साथ, जहाँ पे एक all of a sudden fall देखने को मिला था। 369 से सीधा ये शेयर आके 73 63 रुपीज़ पे आके गिरा था। तो इन लोगों के लिए तो बहुत ज़्यादा बड़ा लॉस ये हो सकता है। तो आने वाले समय में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट Future Retail से आने वाले हैं। मेरा खुद का बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट इस पर्टिकुलर शेयर में है, लेकिन इतना बड़ा लॉस है कि मैं अभी वो बेचना नहीं चाहता हूँ। लेकिन अगर यहाँ पे इंसॉल्वेंसी प्रोसेस का कुछ, अ, जो है स्टार्ट होता है कुछ प्रोसेस, और फिर से अगर राइट ऑफ वाली केस होती है तो मैं मेरे जितने भी लॉस रहेंगे वो मैं बुक करने के लिए रेडी रहूँगा, क्योंकि अगर सिंटेक्स के साथ जो हुआ वो अगर Future Retail के साथ होगा तो डेफिनेटली सीधा सब कुछ ज़ीरो हो जाएगा। तो वो एक बहुत बड़ा अभी जो है डर अभी फ़िलहाल है। लेकिन आज एनसीएलटी क्या बोलता है उसके ऊपर काफ़ी कुछ चीज़ें जो है आगे इक्वेशन चेंज करे, चेंज करेगी और बहुत सी अनसर्टेनिटीज़ जो है वो क्लियर करेंगी। तो आज का हियरिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको ऑन टाइम जो है सारे अपडेट्स मिलते रहे। Thank you for watching this video.